ये है एपी योज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं आखर प्रहरी खबरों की परताल तरह तक किसन गंज के पोटियां प्रिकंड में पूल निर्मान की मांग को लेकर ग्रामीनों ने अंदोलन तेज कर दिया है आम बारी और बोद्रा घाट के बीच निर्मानादीन पूल लोगों के लिए मुसिबत बन गिया है दरसल यहां का निर्मान कारे 2018 से ठप परा हुआ है और यह घाट तकरिबन लाक की अबादी के संगम बस्थल है पूल निर्मान कारे दूरा रहने से लोगों को नदी पार करने में भारी दिक्कतों का सामना करना परता है और मिंटों की सफर घंटों में तै होने से काफी नुकसान भी सहना परता है इस चचरी पूल और नौका की ही एक मात्र सहारा है सुखार की सीजन में जन सहयोग से चचरी पूल का निर्मान किया जाता है बरसाथ की सीजन में जान जोखी में डाल कर नौकिसावारी करते हैं यही बजा है कि निर्माने कारे पूल फिर से सुरू कराने को लेकर ग्रामीनों ने धरना परदर्शन सुरू कर दिया है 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 हमारी मांगे पूरी करो पूरी करो जिकनात द्वारा अनिविता कहार को जिपनी जंद हो दूर करो जुरा पर शासन ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो नेकिन इसके तरफ कोई भी ध्यान आकर्शित ना करने की बदे से काम रुपा रुखता चला जा रहा है तो नहीं होने से बहुत सारी दिक्कत हैं ब्लॉक पूल के उस पार ब्लॉक है इसलामपूर बेंगाल वेस्ट बेंगाल की जो बड़ी मार्किट है लोगों को जरूरतों के सामाल लाना पड़ता है वहां जाने के लिए एक अगर किसी किसम का कोई मरीज होता है तो आज या तो किशन गया जाना पड़ता है तब तक मरीज के हलत खराब हो जाती है या हम लो सबसे बड़ी बात बता देते हैं कि दौक नदी की उस पार के लोग इस पार रिष्टेदारी भी करना नहीं चाहते हैं कि आपके पास सही रास्ता नहीं है और आज जब ये समस्या आ रही है बरसात का मौसम आ रहा है तो इस मौसम में और नजाने कितने लोगों के जमीने क के पास कि अपने तरह से कोई काम कर सके कोई अंजाम दे सके नाओ में जान में जोखम डाल कर नाओ पर टड़की जो है पार होना पड़ रहा है कि अगर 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 अगर